गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर वी.के. मिश्रा from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. क्या रोटी में घी आपको लगाना चाहिए? ये इतना डिबेटेबल क्वेश्चन है कि आज इसको साइंटिफिकली एनालाइज करेंगे हम लोग। जहां तक डाइटिशियंस का सवाल है, मोस्ट ऑफ द डाइटिशियंस आपको एडवाइस करती हैं कि आपको घी नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि उनका ऐसा मानना है कि घी में सैचुरेटेड फैट है और घी आपकी जो कैलोरीज हैं उनको बढ़ाता है, तो वजन कम करने में आपको सहायता नहीं करता है। नाउ जो घी है क्यों आप खाते हैं उसको ध्यान से देखिए जरा। जो घी है, ये बात वास्तव में बात सही है कि आपका जो खाना है इसके टेस्ट को बढ़ाता है, ये बहुत आपके खाने को टेस्टी बनाता है। अदरवाइज ऑल्सो जितनी भी कुजीन्स हैं उनमें जो इंडियन कुजीन है या इंडियन खाना है उसको अदरवाइज भी टेस्टी माना जाता है, लेकिन घी आपके स्वाद को काफी ऊपर की तरफ ले जाता है। इसका जो एक बटर जैसा स्वाद है और फ्रेग्रेंट है, ये किसी भी डिश में आपको डालते हैं, चाहे आप दाल में डालें, चाहे रोटी में लगाएं, चाहे सब्जी में डालें, इसका टेस्ट हमेशा इंप्रूव होता है। यह बात बिल्कुल सही है। और किसी भी डिश जो इंडियन है उसके साथ जो घी आसानी से जाता है। लेकिन आपको क्यों घी खाना चाहिए रोटी के साथ, इसके पांच साइंटिफिक रीजंस की हम बात करेंगे। जो घी है वास्तव में जो आपका टेस्ट है उसको एनहांस करता है। वो टेस्ट एनहांस करने के अलावा साइंटिफिक स्टडीज ऐसा मानती हैं कि लिमिटेड क्वांटिटी में अगर आप लें तो वास्तव में आपका जो फैट फैट, फैट को बर्न करने में हेल्प करता है। घी वास्तव में बहुत रिफाइंड फ्लेवर लेके चलता है और ये घी का जो रिफाइंड फ्लेवर है जो आपको पसंद है, ये वास्तव में आता इसलिए है क्योंकि जो मिल्क है या दूध है उसको कैरामेलाइजेशन की जो प्रोसेस है उससे गुजारा जाता है। ये जो मिल्क की जो कैरामेलाइजिंग की जो प्रोसेस है इससे अल्टीमेटली घी निकलता है और इसमें इतना स्वाद होता है। घी जो है कुकिंग के लिए बेहतर है, इन द सेंस कि घी का पूरा स्पेक्ट्रम है। आप चाहें तो घी को ऐसे ही दाल में डाल लें, स्वाद बनाएगा। आप घी को रोटी में लगा लें, स्वाद बनाएगा। घी आप कहीं भी फ्राई करने के लिए यूज करें, तड़का लगाने के लिए यूज करेंगे, स्वाद बनाएगा। आप घी डीप फ्राइंग के फ्राइंग के लिए यूज करें, आप पूड़ी बनाएं, आप कचौड़ी बनाएं, किसी भी चीज के लिए यूज करें, क्योंकि इसका स्मोक पॉइंट काफी हाई है। इसका मतलब यह है कि कुकिंग की ऐसी कोई भी चीज नहीं है जिसमें वास्तव में घी नहीं इस्तेमाल किया जा सकता है, और कोई भी ऐसी चीज नहीं है जिसमें घी को ऐड नहीं किया जा सकता है। बहुत लोग ऐसे हैं जो सवेरे सवेरे अपना दिन घी से चालू करते हैं, इन द सेंस कि सवेरे सवेरे खाली पेट पर ही एक चम्मच घी अपने मुंह में रखते हैं एंड उसको निगलते हैं। ऐसा माना जाता है कि घी अगर आप मॉर्निंग में लेते हैं तो ये आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है एंड वास्तव में इसका जो फैट कंटेंट है कि over a period of time आपका जो वेट लॉस है उसमें हेल्प करता है rather than hindering it. Number two, क्या ये ब्रेन फंक्शन को बढ़ाता है? डेफिनेटली ये आपके ब्रेन फंक्शन को इंप्रूव करता है, इन द सेंस कि इसमें जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो काफी ज्यादा होते हैं, इसमें सैचुरेटेड फैट्स अच्छे अमाउंट में होते हैं और जो ब्रेन की फंक्शनिंग है वो वास्तव में ये फैट्स मांगती है। हमारा जो ब्रेन है उसका फैट का जो कंटेंट है बहुत ज्यादा होता है, तो अगर आप घी इस्तेमाल करते हैं तो ब्रेन की फंक्शनिंग इंप्रूव होती है, जो बोन्स आपके बॉडी की हैं वो बेटर होती हैं और आपका नर्वस जो सिस्टम है वो बेहतर काम करता है। तो अगर आप ऑन अ डेली बेसिस लेते हैं तो वास्तव में इन क्वांटिटी जो इसकी जो क्वांटिटी है वो कम लेते हैं तो आपके ब्रेन के लिए काफी बेनिफिशियल होती है। अगर हम स्पेशलिस्ट की बात माने तो ये क्या बोलते हैं कि ये बोलते हैं कि अगर आप घी इन अ लिमिटेड अमाउंट रोज यूज करते हैं तो जो ब्रेन की जो सेल्स हैं उनके रीजनरेशन में जो घी है वो हेल्प करता है और जो हीलिंग प्रोसेस है सेल्स की उनमें भी घी आपको हेल्प करता है। तो जो ब्रेन के जहां तक फंक्शन है तो लिमिटेड अमाउंट में जब आप घी इस्तेमाल करते हैं तो आपको मदद मिलती है। Now look at the energy. Since ये फैट है तो नेचुरली इसमें कैलोरी की अमाउंट ज्यादा है, लेकिन इसका एडवांटेज ये है कि जब आप रोटी में घी लगाते हैं तो ये रोटी के ग्लाइसेमिक इंडेक्स को नीचे कर देता है। ग्लाइसेमिक इंडेक्स वो है कि किसी भी चीज को आप जब खाते हैं तो वो जो चीज है जब आपकी इंटेस्टीन में पहुंचती है तो कितनी रफ्तार से आपके ब्लड शुगर को ऊपर ले जाती है। चावल ऊपर ले जाएगा, रोटी ऊपर ले जाएगी, लेकिन जब आप इसमें घी लगाते हैं तो ग्लाइसेमिक इंडेक्स नीचे चला जाता है, तो आपकी बॉडी को सस्टेन एनर्जी मिलती है और सस्टेन एनर्जी मिलेगी तो आपका जो ब्लड शुगर है वो ज्यादा स्टेबल रहेगा। इसके अलावा घी आपके पेट में काफी फुल फीलिंग देता है, तो इसलिए आप लेटर ऑन ओवर ईटिंग नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए कि अगर आपने रोटी में घी लगाया तो जो इस तरह की रोटी आपके पेट में जाती है तो वो वास्तव में आपके मेटाबॉलिज्म को स्टेबल करके चलती है और आपका जो ब्लड शुगर है वास्तव में स्टेबल रहता है। Now look at the immunity. जो घी है उसमें ब्यूटरिक एसिड अच्छी मात्रा में होता है, एबंडेंट होता है। एंड साइंटिफिक स्टडीज ऐसा मानती हैं कि जो ब्यूटरिक एसिड होता है घी में, ये वास्तव में आपकी जो आई मीन इम्यूनिटी का मैकेनिज्म है उसमें जो टी लिम्फोसाइट्स होती हैं इनको वास्तव में जनरेट करने में आपको हेल्प करता है। तो चूंकि ये टी लिम्फोसाइट्स को बढ़ाता है तो आपको इम्यूनिटी का जो सिस्टम है वो काफी मजबूत हो जाता है। इसके अलावा जो घी है, जितने भी फैट सॉल्युबल विटामिन्स हैं जैसे vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के, ये फैट सॉल्युबल विटामिन्स हैं। तो जो घी है वो फैट सॉल्युबल विटामिन्स का बहुत अच्छा कैरियर है और इनको लेके चलता है। इसके अलावा जो घी है उसमें कुछ एसेंशियल फैटी एसिड्स होते हैं जैसे लिनोलेनिक एसिड एंड अरेक्डिनिक एसिड। तो ये दो एसेंशियल एसिड्स फैटी एसिड्स होते हैं जिनकी आपकी बॉडी को जरूरत होती है। तो अगर आप एडिक्वेट अमाउंट में घी इस्तेमाल करते हैं तो आपका जो इम्यून मैकेनिज्म है वो बेटर होता है, ऊपर की तरफ जाता है। बहुत सारी स्टडीज इसको सपोर्ट करती हैं कि अगर आपका जो डेयरी जो डेली में आप कंज्यूम करते हैं फैट, उसका अगर 10% डाइटरी घी होता है तो उससे आपके लिपिड की लेवल को कहीं भी कोई गड़बड़ नहीं होती। क्योंकि ये हमेशा एक कंसेप्ट है या एक डाउट रहता है कि ऐसा तो नहीं कि घी खाएंगे तो मेरा कोलेस्ट्रॉल ऊपर चला जाएगा, घी खाएंगे तो मेरा ट्राइग्लिसराइड ऊपर चला जाएगा। बट स्टडीज ऐसा कहती हैं कि अगर जितना भी आप फैट कंज्यूम करते हैं उसका 10% अगर घी है तो आपका जो लिपिड का लेवल है उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसका मतलब यह है कि टोटल फैट का अगर 10% आप घी इस्तेमाल करते हैं तो ये आपको हेल्प करेगा, डिजीज से प्रोटेक्ट करेगा और आपके लिपिड के लेवल को कहीं भी गड़बड़ नहीं करेगा। Now look at the digestive system. क्या डाइजेस्टिव सिस्टम को यह हेल्प करता है? ये डेफिनेटली हेल्प करता है, इन द सेंस कि जब आप घी लेते हैं तो घी चूंकि फैट है, ये फैट जब भी स्टमक के अंदर जाएगा तो स्टमक के अंदर जो एसिड है इसके प्रोडक्शन को बढ़ाएगा, क्योंकि इसको खुद के डाइजेशन के लिए एसिड चाहिए। तो एसिड का जो प्रोडक्शन है जो ऊपर की तरफ जाता है तो वास्तव में आपकी जो खाने की थैली में एक डाइजेस्टिव फायर है वो तेज होने से डाइजेशन की प्रोसेस बेटर होती है। इसीलिए जो साइंटिफिकली अगर हम देखें तो जो फैट्स हैं, पर्टिकुलरली घी है, ये एसिड के अमाउंट को ऊपर ले जाता है, तो जो मेटाबॉलिज्म, डाइजेशन वो बेटर हो जाता है। इसके अलावा जो रोटी है उसमें आपने घी लगाया है तो फैट तो गया, इसके अलावा रोटी में खुद के कार्बोहाइड्रेट हैं, रोटी में खुद का फाइबर है, तो ये तीनों चीजें मिला के आपके डाइजेशन को बेटर रखती हैं, आपकी इंटेस्टीन के लिए बहुत हेल्प करती हैं, एंड आपका मील का जो डाइजेशन की जो प्रोसेस है वो वास्तव में बेटर होती है। तो अगर हम ध्यान से देखें कि ये एक मिथ है कि अगर आप रोटी में घी लगाएंगे तो एक घी की कैलोरी के चलते जो रोटी है उसकी कैलोरी वैल्यू बढ़ेगी, ये बात बिल्कुल सही है। लेकिन अगर टोटल फैट आप जो कंज्यूम करते हैं उसका 10% अगर घी होता है तो उसके चलते आपके सीरम के लिपिड में कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन ऐसा माना गया है कि जो घी है वो बहुत सारे आपको बेनिफिट्स देता है, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को इंप्रूव करता है, आपकी इम्यूनिटी के सिस्टम को इंप्रूव करता है, आपके ब्रेन के फंक्शन को इंप्रूव करता है, तो बहुत सारे फंक्शंस इंप्रूव करके चलता है। इसलिए घी को आपको रोटी में जरूर लगाना चाहिए और उसे इस्तेमाल करना चाहिए। अगर रोटी में घी लगाना चाहिए इस कंसेप्ट को समझने में यह वीडियो हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.